अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम Poetry का टॉपिक नंबर टू पढ़ने जा रहे हैं कि स्कूल और उसके टीचर्स दोनों कैसे Poetry को सपोर्ट कर सकते हैं। Poetry कोई सेल्फ सपोर्टिंग एलिमेंट नहीं है। इसका मतलब है कि आपके करिकुलम को, आपके टीचर्स को, आपके स्कूल को इसको सपोर्ट करना पड़ता है और स्ट्रेटजीज बनानी पड़ती हैं। सो लेट्स बिगिन विद कि Poetry बच्चों के लिए होती क्या है। Poetry की बहुत सी वैरायटीज़ होती हैं। कई नज़में ऐसी होती हैं जिनके अंदर कोई कहानी चल रही होती है या उनके अंदर कोई ऑब्जर्वेशन आपको मिलती है या कोई आपको रियलाइजेशन या डिस्कवरी फाइंड आउट करते हैं। नज़में छोटी भी होती हैं, नज़में लंबी भी होती हैं और कुछ नज़में बड़ी सीरियस होती हैं, कुछ नज़में बड़ी मज़ाहिया और सिली होती हैं। इसी तरीके से कुछ राइम्स जो हैं वो बुनियादी तौर पर ट्रेडिशनल होती हैं और उनके जुमले बराबर के होते हैं, और कुछ राइम्स जो होती हैं हम उसको फ्री वर्स कहते हैं जिसके लिरिक्स बराबर के नहीं होते और ज़रूरी नहीं है कि उनके दो लिरिक्स आपस में मिल रहे हों। सो, uh, कुछ भी हो, some will suit with individual recitation और some actually need a group chorus. कुछ ऐसी नज़में होती हैं जिसको आप इंडिविजुअली रिसाइट करते हैं तो वो पढ़ी जाती हैं और बहुत अच्छी लगती हैं, और कुछ नज़में ऐसी होती हैं जो कोरस में, ग्रुप में तमाम बच्चे मिल के पढ़ सकते हैं, और कुछ ऐसी नज़में होती हैं जिसके ऊपर आप ड्रामा बना सकते हैं, जिसके ऊपर आप प्ले कर सकते हैं, जिसके ऊपर आप डांस कर सकते हैं, जिसे म्यूज़िक से कॉम्प्लीमेंट कर सकते हैं। तो बुनियादी तौर पे जो कुछ भी है, इंपॉर्टेंट चीज़ टीचर के लिए ये है कि वो वैरायटी ऑफ टीचिंग मेथड से Poetry को बच्चों को इंट्रोड्यूस करवाए इस तरीके से कि बच्चे उसे इंजॉय करें, इस तरीके से बच्चे उसे एक्सप्लोर करें और उसको इस एक्सपेरिमेंटल प्रोसेस में, चाहे वो डांस में हो, चाहे वो म्यूज़िक में हो, चाहे वो लाउड रेसिटेशन के अंदर हो, आ, वो उसको समझने की कोशिश करें कि इस नज़म में है क्या। सो अ Poetry फ्रेंडली क्लासरूम और स्कूल होता क्या है, इसको हमें क्रिएट करना पड़ता है एटमॉस्फेयर। उसके लिए सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि हम शायरों को बुलाएं। अगर शायर हैं आपके पास, आपके कॉलेज में हैं, आपकी यूनिवर्सिटी में हैं इर्द गिर्द, या आपके स्कूल टीचर शायरी करते हैं, तो उनको क्लास में इनवाइट करें और उन्हें कहें कि वो Poetry पढ़ें और Poetry बच्चों को सुनाएं। इस तरीके से स्कूल के अंदर एक कल्चर डेवलप हो जाता है और वो कल्चर होता है एक्सेप्टेंस का कि Poetry एक इंपॉर्टेंट चीज़ है और that's how we can develop a culture over there. So जब हम बच्चों को Poetry इंट्रोड्यूस करवा रहे होते हैं या पोइट्स को बुला रहे होते हैं या हम उनको डिफरेंट किस्म की पोइम्स सुना रहे होते हैं, it is always always good कि वो डाइवर्स हों और मिक्सचर ऑफ पोइम्स हों, उसके अंदर क्लासिकल पोइम्स भी हों, उसके अंदर कंटेम्प्रेरी पोइम्स भी हों, और उसके अंदर ऐसी पोएम्स भी हों जिसके अंदर वाइड वैरायटी हो, किस तरीके से कि वो मुख्तलिफ़ टाइम्स में लिखी गई हों, आ, कुछ पुरानी हों, कुछ मॉडर्न हों, कुछ कंटेम्प्रेरी हों और कुछ डिफरेंट स्टाइल्स की पोएम्स हों और डिफरेंट वॉइसेस की हों। आप बच्चों की लिखी भी हुई हों, एडल्ट की भी हों, ख़वातीन की भी हों, मर्दों की भी हों, डिफरेंट एथनिक ग्रुप से भी हों। तो बुनियादी तौर पे जब हम उसको बाआवाज़ बुलंद क्लास में पढ़ते हैं तो हम उसको इंजॉय करते हैं और उस कल्चर को एम्बेड करते हैं। That is important to support poetry in a school. So उससे भी अहम चीज़ क्या है स्कूल के लिए कि हमारे जो मोस्टली टीचर्स हैं, जब वो poetry पढ़ा रहे होते हैं, they are actually not confident कि poetry को कैसे पढ़ाया जाए। और उसका सबसे इम्पॉर्टेंट फैक्टर ये होता है कि टीचर्स खुद poetry ज़्यादा नहीं पढ़ते। तो टीचर्स के लिए इंपॉर्टेंट टिप ये है कि आप poetry पढ़ें, वैरायटी ऑफ poetry पढ़ें, आप पोइट्स से मिलें। अगर आप के दोस्तों में पोइट्स हैं, अगर आपके कॉलेज के स्टूडेंट्स में पोइट्स हैं, अगर आपके टीचर्स में पोइट्स हैं, आ, तो go and sit with them and chat with them, ताकि आप समझ सकें कि वो poetry कैसे लिखते हैं, वो किस इमोशनल और इंटेलेक्चुअल प्रोसेस से गुजरते हैं। और इम्पॉर्टेंट चीज़ इसके अंदर ये है कि अगर टीचर ये स्किल्स अपने अंदर डेवलप नहीं कर पाते तो जो उन्होंने पढ़ा होता है कि poetry ऐसे सिखाई जाए, उसको क्रिएटिव प्रोसेस बनाए बगैर बच्चों को उसी तरीके से poetry सिखाना शुरू कर देते हैं और उसके अंदर डिस्कशंस एम्बेड नहीं करते, जिसकी वजह से कोई अच्छे रिजल्ट नहीं मिलते, बच्चों में poetry की मोहब्बत डेवलप नहीं हो पाती। अब poetry supports reading, phonics, language development, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि वाई poetry is important और इसको स्कूल में क्यों होना चाहिए। Poetry is many children route to reading. तो बच्चे जब poetry और राइम्स पढ़ रहे होते हैं, याद कर रहे होते हैं, उसको मेमोराइज कर रहे होते हैं, उसके अंदर रिदम होता है, उसके अंदर आपकी बहुत सी ऐसी चीज़ें होती हैं, राइम्स होती हैं, जिसके लिए वो बहुत आसानी से बच्चे याद कर लेते हैं और वही उनका राउट होता है रीडिंग के लिए, जिससे उनकी रीडिंग का शौक़ पैदा होता है। So one of poetry most fundamental joy is word play. अब वर्ड प्ले में क्या होता है कि जब हम नज़में बच्चों की पढ़ते हैं तो उसके जो एंड के वर्ड्स हैं वो बड़े इंटरेस्टिंग तरीके से और फ़नी और कई दफ़ा सिली और बहुत ही मज़ेदार साउंड्स के साथ ख़त्म हो रहे होते हैं, जिनको हम राइम्स भी कहते हैं, जिनको हम रिदम भी कहते हैं। और बच्चे जब उसको ज़ोर ज़ोर से पढ़ते हैं तो उस पर हंसते भी हैं, उसे इंजॉय भी करते हैं and they come to understand कि डिफरेंट वर्ड्स कैसे साउंड करते हैं और उनके साउंड्स कैसे मैच हो सकते हैं। तो बुनियादी तौर पे जब हम बच्चों को नज़में पढ़ा रहे होते हैं, it is good कि आप बच्चों को इनकरेज करें कि वो जो पोइम के अंदर रिदम है, वो जो पोइम के अंदर राइम्स है और जो वर्ड्स का साउंड है, वो उसको समझने की कोशिश करें और उसको अंडरस्टैंड करें कि ये कैसे साउंड हो रहे हैं, जबकि ये स्पेल किसी और तरीके से होते हैं, and how interesting is poetry. Number two, art, drama, music and dance poetry का हिस्सा है और ये भी ज़रूरी है poetry को स्कूल में एम्बेड करने के लिए।
So poetry is a literary genre and share commonalities with drama and other creative art. Uh, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि poetry के अंदर रिदम और म्यूज़िक जो है वो उसका हिस्सा है और that's the reason we can easily see कि why it can be a part of a dance, why it can be a part of a music or a drama. और इंपॉर्टेंट चीज़ इसके अंदर ये आ जाती है कि टीचर जो हैं इस मीडियम को बहुत ही इफेक्टिव तरीके से यूज़ कर सकते हैं। बच्चों को जब इसके अंदर इंटरेस्ट पैदा होता है तो ना सिर्फ वो रीडिंग की तरफ इंगेज होते हैं बल्कि राइटिंग की तरफ भी खुद ब खुद ही आ जाते हैं। Give children time and space to react to poetry in many different way. तो हमें उनको टाइम भी देना है, कमरे में इतनी जगह भी बनानी है कि जिस तरीके से वो poetry पढ़ना चाहते हैं वो पढ़ें और उसको एक्सप्रेस करें। जब बच्चे लाउड तरीके से poetry को पढ़ते हैं तो उसका एक इमेज, स्ट्रॉन्ग इमेज उनके माइंड में बन जाता है। वो इमेज एक लिटरली इमेज है। फिर वो कोशिश करते हैं उस इमेज को पेपर पे लिखने की। तो इस तरीके से poetry रेसिटेशन राइटिंग को भी सपोर्ट करता है। Music may inspire children to engage rhythmically, feeling beats and pattern. वो रिदम, वो बीट्स, वो पैटर्न जो वो म्यूजिक में फील करते हैं, they actually also can feel in their writing as well. वो उसको अपनी राइटिंग के अंदर भी आसानी से ले आते हैं। और जब बच्चे poetry पे परफॉर्म करते हैं, चाहे वो म्यूज़िक के थ्रू करें, चाहे वो ड्रामे के थ्रू करें, चाहे वो उसको पेंट आउट करें, चाहे वो उसके साथ डांस करके करें, बुनियादी तौर पे उनकी अंडरस्टैंडिंग poetry के बारे में मज़ीद बेहतर से बेहतर होती चली जाती है।